नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे बोल रहे हैं हम क्या, छत्तीसगढ़ में पर्यटन। तो छत्तीसगढ़ में अगर आप पर्यटन को देखोगे तो हम इसको चार रूपों में क्या कर सकते हैं, वर्गीकृत कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं। सबसे पहला आप बोल सकते हो धार्मिक आपके लिए पर्यटन स्थल होते हैं, दूसरा आपके पास पुरातात्विक पर्यटन स्थल होते हैं, तीसरा आपके लिए प्राकृतिक पर्यटन स्थल और चौथा होता है आपके पास ऐतिहासिक पर्यटन स्थल। अगर आप देखोगे पुरातात्विक पर्यटन स्थल मतलब बोल रहा है पुरातत्व विभाग द्वारा उसको क्या किया गया है जी, घोषित किया गया है कि ये पुरातात्विक स्थल है। क्लियर जी, मतलब वो कभी ना कभी आपको खोद के निकाले गए होंगे और जो कुछ ना कुछ जानकारी देता है। दूसरा होता है ऐतिहासिक, ऐसा कुछ आपके लिए ऐतिहासिक या स्थापत्य कला बोल सकते हैं जो आपके छत्तीसगढ़ के इतिहास के बारे में कुछ ना कुछ आपको बताता है। उसके बाद आते हैं धार्मिक पर्यटन स्थल, मतलब वो सब पर्यटन स्थल जो किसी न किसी पंथ या किसी न किसी संप्रदाय से क्या है, संबंधित है। उसके बाद आता है हमारे लिए कौन सा, अंत में प्राकृतिक, मतलब जो नेचर ने हमको गिफ्ट किया गया है। ऐसे अगर हम पर्यटन स्थल को देखेंगे तो हमारे पास चार प्रकार के पर्यटन स्थल होते हैं। तो ठीक है जी, तो चलिए चारों प्रकार के जो आपके लिए क्या है पर्यटन स्थल है, जिससे लगभग आपको मैं सौ क्वेश्चन कराने वाला हूं, सभी को देखते हैं। तो बिना किसी विलंब के, बिना किसी देर के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज की इस वीडियो को। क्लियर जी, पहला प्रश्न अपन लेते हैं। सबसे पहला <clears throat> देखिए क्या बोल रहा है, आवापल्ली गुफा किस जिले में स्थित है। क्लियर जी, आवापल्ली गुफा की बात कर रहा है। अब आपको एक चीज दिखा रहा है इसमें पल्ली, जब भी आपको पल्ली, नल्ली, टल्ली कुछ भी आए, ये सब वर्ड कहाँ से आता है, साउथ इंडिया से आता है। आप देखे होगे या तो तेलंगाना से होगा या तो आंध्र प्रदेश से होगा, जो छत्तीसगढ़ की सीमा छुएगा। तो तेलंगाना आपके कहाँ छूता है जी, बीजापुर से। तो हमको लेना है आंसर किसको, बीजापुर को। <clears throat> अब ज... अब चर्चा करते हैं हम लोग किसके लिए कि ये जो चारों ऑप्शन है इससे कौन कौन से हमारे लिए प्रश्न बनते हैं। सबसे पहले देख रहे हैं हम किसके लिए जी, बस्तर। बस्तर जो है, बस्तर में आपको पड़ता है क्या, कुटुमसर गुफा। तो हमको याद रखना है क्या, कुटुमसर गुफा। ये कुटुमसर गुफा, ये कुटुमसर गुफा से आपको दो तीन प्रश्न पूछता है। सबसे पहले पूछेगा ये कुटुमसर गुफा किस जिले से संबंधित है, आपको बताना है बस्तर। दूसरा पूछेगा भारत की सबसे गहरी गुफा है भैया, क्लियर जी, कहाँ मिलता है करके, तो अपन कहाँ जाते हैं, कांगेर घाटी नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान जाएंगे, वहां पे आपको मिलेगा क्या ये, ठीक है जी। तो आपको दूसरा प्रश्न एक और बन जा रहा है कि कांगेर घाटी नेशनल पार्क आपको कहाँ मिलेगा, बस्तर पे। आपको याद रखना कुटुमसर भारत की सबसे गहरी गुफा, आपको याद रखना है इसी को, ये जो कुटुमसर गुफा ये किससे निर्मित है करके पूछता है, तो आपको याद रखना है क्या, स्लेगमाइट, इससे क्या है जी निर्मित है, या सीधा सीधा बोल सकते हैं जो चूना पत्थर होता है, तो चूना पत्थर का जो आपको चट्टान मिलेगा वो आपको कहाँ मिलेगा, यही कुटुमसर गुफा में। आपको पूछता है ये कुटुमसर गुफा की खोज किसने की थी, तो आपको याद रखना है कौन, प्रोफेसर शंकर तिवारी। तो आपको याद रखना है कौन, प्रोफेसर शंकर तिवारी को। क्लियर जी, आपको चलना है फिर अगला इसी में और, ठीक है जी। अब जब जाओगे आप <coughs> कुटुमसर गुफा, तो यहीं दूसरा आपको एक और गुफा भी दिखता है, कौन सा, कैलाश गुफा। तो कैलाश गुफा के लिए एक और अलग से सेपरेट क्या है आपके लिए प्रश्न है, तो वहां उसको हम डील करेंगे। क्लियर जी, हमारे लिए थे क्या बीजापुर। अब बीजापुर से आपको तीन आपको गुफा बनते हैं और तीनों गुफा आपको पेपर में पूछा जाता है। सबसे पहले तो आपको लिखा है क्या, आवापल्ली, दूसरा आपको पूछता है नाड़ापल्ली, या उसी को बोलेगा नडापल्ली, है एक ही चीज जी। अपन क्या होता है इंग्लिश में होता है, और जब इंग्लिश को हिंदी में कन्वर्ट करते हैं तो वही नडापल्ली हो जाता है, वही नाड़ापल्ली हो जाता है। क्लियर जी, तो हमको देख के चलना है, जैसी पल्ली पल्ली वाला आएगा मैक्सिमम जो रहेगा कहाँ से रिलेटेड रहेगा, बीजापुर से। क्लियर जी, आपको पीएससी अभी रिसेंट पूछा था पिछले दो साल के में, अलबका, अलबका की पहाड़ी या अलबका की जो गुफा है वो कहाँ से संबंधित है, आपको बताना है कहाँ, बीजापुर से। आपको याद रखना है कौन सा जगह, सरगुजा। सरगुजा से भी आपके लिए तीन ठो गुफा है या तीन ठो बेंगरा है। सबसे पहले हम लोग क्या जानते हैं, सीता बेंगरा। दूसरा आपको याद रखना है क्या, लक्ष्मण बेंगरा। उसके बाद याद रखना जोगी मारा की गुफा। ये सब पेपर में पूछता है ना, तो आपको याद रखना है वो क्या क्या पूछता है करके। आप मेरे कमेंट करके बताएंगे कि ये जो सीता बेंगरा की गुफा है वो क्यों फेमस है। मैं आपको एक बार, दो बार, तीन बार, दस बार बता चुका हूँ सीता बेंगरा, तो आप <coughs> आप मेरे सीता बेंगरा बताएंगे। दूसरा आपको बताना है क्या, लक्ष्मण बेंगरा। ये लक्ष्मण बेंगरा क्या चीज है, और आपको याद रखना है कि ये जो जोगी मारा की गुफा है वो कौन से काल के बारे में बताता है, कौन से वंश के बारे में बताता है, या इसमें अगर ये क्या है लवर पॉइंट है, तो कौन दो जन के लव स्टोरी के ऊपर बेस है, उस चीज को, उस जगह को बताना है, उस तथ्य को बताना है, किसमें, जोगीमारा की गुफा में। क्लियर जी। ये तीनों जगह जो है वो कहाँ से संबंधित है, सरगुजा से। आपको बताना है क्या, जसपुर। <coughs> आप क्या पढ़ रहे हो जी, कैलाश गुफा। कैलाश जो गुफा है केवल एक जगह नहीं मिलता आपको, जसपुर में, ये तो हो गया पहला जसपुर में, आपको यही मिलेगा सरगुजा में भी, सरगुजा में, और आपको ये यही मिलेगा आपके लिए कहाँ पे, बस्तर पे। तो ये जो आपको पूछेगा कि कैलाश गुफा कहाँ है, कैलाश गुफा तीनों जगह पे है भाई। पहला आपको याद रखना है कहाँ पे, जसपुर पे, दूसरा याद रखना है आपके लिए कहाँ पे, सरगुजा पे, और तीसरा याद रखना है आपको बस्तर पे। कि आपके लिए जो कैलाश गुफा है वो तीनों के तीनों आप, सॉरी, जो कैलाश गुफा है इन तीनों आपके लिए कहाँ पे, जिलों पर मिलता है करके। क्लियर जी। आप देख रहे हो प्रश्न केवल एक, आपको कम से कम 10 से 12 प्रश्न केवल एक जगह से बन रहे। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहे हैं, <coughs> ताला गांव। अच्छा क्वेश्चन है। ताला गांव किस, जो ताला गांव है किस मूर्ति के लिए सुविख्यात है। देखिए सबसे पहले तो आंसर ले लेते हैं हम लोग किसको, रुद्र शिव को। इसी रुद्र शिव को बोला जाता है सदाशिव। आपको दूसरा ये प्रश्न पूछेगा कि सदाशिव नाम का एक मूर्ति है छत्तीसगढ़ के किस जिले से संबंधित है या कहां से प्राप्त हुआ है। गांव का नाम है ताला गांव, या इसी को बोलते हैं अमेरिकापा ताला गांव, सॉरी अमेरिकापा गांव। लोग नहीं बोल पाते इसीलिए इसको क्या बोल देते हैं, सीधा ताला गांव। तो आपको याद रखना है क्या, अमेरिकापा ताला गांव। तो ये सबको नहीं बोला जाता, सीधा बोल देते हैं क्या, ताला गांव। तो आपको याद रखना है एक जगह कौन सा, ताला गांव। ताला गांव। तो सदाशिव जो आपके लिए क्या एक मूर्ति है वो भी कहाँ से प्राप्त होता है आपके लिए, ताला गांव। एक ही चीज है जी, इसी को बोलेंगे विलक्षण शिव। तो आपको याद रखना विलक्षण शिव भी बोलेगा तो वो भी कहाँ से संबंधित है, ताला गांव। आपको अगर ये पूछेगा कि ग्यारह <coughs> जीवों का उद्गम, ग्यारह जीवों का जो उद्गम है <coughs> ऐसे वाले आपके लिए शिव मूर्ति का जो आपके लिए प्रमाण मिलता है, उल्लेख मिलता है, छत्तीसगढ़ के किस जगह से संबंधित है, ताला गांव। आपको ताला गांव में ये ताला गांव कहाँ से संबंधित है ये पूछता है। ताला गांव संबंधित है भाई बिलासपुर जिले से। तो आपको ये जिला याद रखना है कौन सा, बिलासपुर जिला। क्लियर जी। एक प्रश्न, दो प्रश्न, तीन प्रश्न, चार प्रश्न, चार प्रश्न आपको पूछता है। क्लियर जी। आपको इसी पूछ देगा अष्टभुजी, शिव प्रतिमा। तो आपको अष्टभुजी शिव प्रतिमा बोलेगा तो भी यही है, आठ ठोक हाथ वाले शंकर भगवान। क्लियर जी। <clears throat> अब देखो यह है कौन सा डायग्राम, अपन थोड़ा देख लेते हैं। ये आप ये जो देख रहे हो ना, ये डायग्राम है, इसमें अष्टभुजी बोलते हैं। और इसी में आप देखोगे ये आपके लिए कबूतर टाइप दिख रहा है, आप इधर देखोगे सांप टाइप दिखेगा। तो आप अगर सर्च करोगे कहाँ पे, गूगल पे, तो आपको एकदम क्लियरली दिखा देगा। ताला गांव का मंदिर, शिव मंदिर बोलोगे तो ये दिखा देगा। दूसरा आपको पूछेगा ये जो ताला गांव है यहीं पे मिला आपको देरानी, या इसी को बोल देते हैं <clears throat> देवरानी, देवरानी जेठानी मंदिर। ये देवरानी जेठानी मंदिर कहाँ है, तो ये भी आपके लिए कहाँ पे है, यही ताला गांव पे है, याद रखना बिलासपुर में है। अब ये आपके लिए जो देवरानी जेठानी मंदिर है ये छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन मंदिर है भाई। आप मेरे को बताओ कि ये कौन से काल में निर्मित है। मैं आपको पढ़ाया हूं, जब एक ठो वंश पढ़ाया था छत्तीसगढ़ का प्राचीन इतिहास, उस वीडियो में बताया था। अगर आपको नहीं पता, आप छत्तीसगढ़ का प्राचीन वीडियो जाए, सॉरी प्राचीन इतिहास में जाएंगे, आपके लिए लेक्चर नंबर फाइव था। लेक्चर नंबर फाइव में इसको मैं बताया हूं भाई, क्लियर। जब आपको मैं बता रहा था किसको, प्रसन्न मात्र को, तो आपको प्रसन्न मात्र कौन से राजवंश का है ये पता होना चाहिए, तब तो आप बता पाओगे। तो आप उसके लिए लेक्चर नंबर पांच पे जा सकते हैं, आप उस वीडियो में जा सकते हैं। क्लियर जी, प्राचीन छत्तीसगढ़ का इतिहास। <coughs> आगे बढ़े। दूसरा आपको एक चीज कमेंट करके बताना है, ये कब खोजा गया, ये प्रश्न भी पूछा गया है। तो आप एक दो चीजों के लिए मेहनत करें तब तो आपको दिमाग खुलेगा। आप कमेंट बॉक्स देखते रहिए, सॉरी भेजते रहिए, मैं कमेंट बॉक्स चेक करता हूं भाई। अगर किसी का कमेंट रहता है, किसी का डाउट रहता है तो मैं पक्का रिप्लाई करवाता हूं। क्लियर जी। तो आपके लिए ये सब चीजें हुई क्या। चलते हैं पतालेश्वर महादेव, आपके लिए डिंडेश्वर महादेव और आपके लिए क्या चतुर्भुजी विष्णु प्रतिमा। ये जो तीनों के तीनों हैं ये कहाँ से संबंधित है, मल्हार, या इसी को एक और नाम पे दे देता है क्या, बूढ़ी खार। <coughs> आपको चतुर्भुजी विष्णु प्रतिमा को पूछा है किस नाम से, बूढ़ी खार के नाम से। आपको पूछा है मल्हार के नाम से। ये बूढ़ी खार पूछे चाहे मल्हार पूछे, ये जगह कौन से जिले का है, बिलासपुर जिला ही, ठीक है जी। और बिलासपुर जिला में आपके लिए कौन सा एक जगह मल्हार, तो आपको याद रखना है बिलासपुर जिला। क्लियर जी। आगे चले, अब बात करते हैं ये डिंडेश्वरी देवी। आप ये बताइए डिंडेश्वरी देवी, आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये माता वाला नाम है, ये माता वाला नाम नहीं है, ये पिता वाला नाम है। माना जाता है कि ये शिव मंदिर है भाई, तो आपके लिए याद रखना है कौन, डिंडेश्वरी देवी आपके लिए एक शिव मंदिर है, ना कि आपके लिए क्या है जी, माता मंदिर। क्लियर। आगे याद रखें क्या, पतालेश्वर महादेव। चूंकि ये आपके लिए क्या है, पूरा आपके लिए मंदिर है। ऊपर में आपके लिए डिंडेश्वरी देवी दिखेगी। तो जब नीचे जाओगे, गर्भगृह में जाओगे, पताल में जाओगे, तो वहां एक महादेव है, एक शिवलिंग स्थापित है, उसी को क्या बोला जाता है, पतालेश्वर महादेव। क्लियर जी। आप चलते हैं किसके लिए, चतुर्भुजी विष्णु प्रतिमा। आपको चतुर्भुजी विष्णु प्रतिमा में ये एकदम इंपॉर्टेंट है, <clears throat> आज तक इसके अंदर का फैक्ट नहीं पूछा है, लेकिन आप छत्तीसगढ़ वृहद संहिता पढ़ोगे तो उसमें एकदम क्लियर लिखा है कि ये जो आपके लिए चतुर्भुजी विष्णु प्रतिमा है ये भारत का अभिलेखित बोल रहा हूं, आप देखिए भारत का अभिलेखित सबसे प्राचीन चतुर्भुजी विष्णु मंदिर है भाई। और ये जो मल्हार है ये आपके लिए क्या है, एक बौद्धकालीन स्थल है। ये भी आपको प्रश्न में पूछा है तो आपको मैं बता देता हूँ भाई, बौद्धकालीन स्थल ये है आपके लिए एक जगह कौन सा, मल्हार। तो आपको याद रखना पतालेश्वर महादेव, डिंडेश्वरी देवी, चतुर्भुजी विष्णु प्रतिमा, ये तीनों की तीनों कहाँ संबंधित है, मल्हार से। आपको ये चतुर्भुजी विष्णु प्रतिमा एक बार पूछा है किसके नाम से, बूढ़ी खार से। ये बूढ़ी खार बोले, मल्हार बोले, चतुर्भुजी विष्णु मंदिर बोले, जगह याद रखना एक तो कौन सा, बिलासपुर जिला। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, आगे बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न के लिए। अब बोल रहा है क्या, कबीर पंथियों का धर्मनगर किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है किसको, दामाखेड़ा। अगर आप होगे बलौदा बाजार तो बलौदा बाजार में आओगे तो एक तहसील पड़ता है, कौन सा, सिमगा। आप जब नेशनल हाईवे <coughs> एन एच थर्टी से आओगे कहाँ तक, सिमगा तक, और सिमगा से चालू हो जाता है एन एच वन थर्टी, तो वहां से जब आओगे आप कहाँ, बिलासपुर, तो बिलासपुर आते आते आपको रोड में पड़ेगा एक जगह जिसे हम क्या बोलते हैं, दामाखेड़ा। यही दामाखेड़ा है, इसी को बोला जाता है क्या, कबीर पंथियों का धर्मनगर या तीर्थ स्थली। दोनों रूप में पेपर में प्रश्न पूछता है वो, तो आपको पूछेगा कबीर पंथियों का धर्मनगर या कबीर पंथियों की तीर्थ स्थली, आपको बताना है एक जगह कौन सा, दामाखेड़ा। क्लियर जी। ये दामाखेड़ा है, अगर कबीर पंथियों का इसको धर्म स्थल या तीर्थ स्थल कहा जा रहा है, मतलब कबीरा, कबीरा बोलते हैं ना हम लोग <coughs> तो ये जो कबीर पंथ होता है तो इस कबीर पंथ में गुरु होते हैं, तो आपको उस गुरु को याद रखना है। तो इसमें बारहवें गुरु हुए हैं, नाम है उनका कौन, उग्र नाम साहब।
ये उग्र नाम साहब जो हैं या उग्र नाम साहेब जो हैं, इनका क्या है, मठ है। कहाँ पर? दामाखेड़ा पर। इसीलिए इसे कबीर पंथियों का क्या बोला जाता है, तीर्थ स्थल या धर्मनगर कहा जाता है। क्लियर जी? आपको कितने नंबर के गुरु हैं ये भी पूछा है, कौन से गुरु का नाम है ये भी पूछा है। तो आपको याद रखना उग्र नाम साहेब, आपको याद रखना बारहवें गुरु, आपको याद रखना है दामाखेड़ा, आपको याद रखना है क्या, गिरौदपुरी। गिरौदपुरी एक एक हमारे पास पंथ है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, सतनाम। सतनाम आपके पास पंथ है, इसी में आपके लिए क्या होता है, सतनाम पंथ, जो आपके गुरु घासीदास, गुरु घासीदास ये हमारे लिए क्या है जी, समाज सुधारक रहे हैं, एक संत है, उन्हीं का क्या ये जन्म स्थली है, तो ये सतनाम पंथ से संबंधित है। ये भी प्रश्न पूछा जाता है, सतनाम पंथ से संबंधित स्थल। दूसरा आपको पूछा जाता है गुरु घासीदास की ये जन्म स्थली है, और इसी को बोला जाता है भाई छत्तीसगढ़ का कुतुब मीनार। ये लगभग माना जाता है सत्तर मीटर है। आप ओरिजिनल जो कुतुब मीनार है इसको देखोगे ये खुद चौहत्तर मीटर है, मतलब इससे भी बड़ा है आपके लिए कौन सा, छत्तीसगढ़ का कुतुब मीनार <coughs> गिरौदपुरी। आगे चले क्या, चंपारण्य। चंपारण्य से भी आपको दो तीन प्रश्न पूछता है। सबसे पहले तो आपको याद रखना है क्या, महाप्रभु वल्लभाचार्य। महाप्रभु वल्लभाचार्य का क्या है, ये जन्म स्थली है। ठीक है जी। दूसरा पूछता है कि ये महाप्रभु जो वल्लभाचार्य हैं इनको माना जाता है कि ये पुष्टि मार्ग, पुष्टि मार्ग के क्या थे, संस्थापक थे। ठीक है जी, आपको याद रखना चंपारण्य। क्लियर। इसी में है चंपेश्वर महादेव। क्लियर जी। ये चंपेश्वर महादेव किसका हिस्सा है, पंचकोशी धाम। अगला मतलब प्रश्न आपको दिखेगा पंचकोशी धाम, तो अभी इसका बैकग्राउंड बता दे रहा हूं आपको। पंचकोशी धाम तो पांच ठो आपको क्या मिलेंगे, शिवलिंग मिलेंगे, जिसमें एक शिवलिंग आपको कहाँ मिल गया है, रायपुर में। तो ये चंपारण्य आपके लिए कहाँ मिलता है भाई, रायपुर जिला में। <coughs> गिरौदपुरी, गिरौदपुरी कौन से जिला में पड़ता है भाई, इसका आप मेरे को क्या करेंगे, जिला जो है वो कमेंट करके बताएंगे कि इसका जिला कौन सा है। मैं आपको दस बार पढ़ाया हूं, अब नहीं बता सकता भाई। क्लियर। आपको पुराने पिछले वीडियो देखोगे, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार बताया हूं। तो आपको बताना है ये गिरौदपुरी किस जिला में है। उसके बाद बताना है दामाखेड़ा, ये दामाखेड़ा किस जिला पे है।
आप सर्च करोगे तो नहीं भूलोगे। अगर मेरे को चीज़ें याद है तो मैं भी पहले जिज्ञासु प्रवृत्ति का था। ऐसे मत सोचना कि हाँ सर को क्या है पढ़ाने के लिए पैसा मिलता है उसी पैसा के लिए पढ़ा रहे हैं। नहीं भाई, शुरू में जब सब कोई तैयारी चालू करते हैं तो तैयारी के लिए भाई वो खुद के लिए सेल्फ उसका तो होना चाहिए ना। अगर पहले से तैयार रहेगा, डेटा रहेगा तब तो क्या क्लियर। आगे बढ़े क्या जी, तो अगला याद रखना हमको चंपारण्य। ये चंपारण्य कहाँ मिलता है आपको? रायपुर में। <coughs> चलते हैं गढ़धनोरा। गढ़धनोरा से आपको प्रश्न पूछता है कि गढ़धनोरा आपके लिए क्या है? पुरातात्विक स्थल है, इस रूप में पूछता है। दूसरा आपके लिए क्या है? एक महापाषाणकालीन स्थल है, महापाषाणकालीन स्थल है। और तीसरा पूछता है कि ये जो गढ़धनोरा है किस जिले से संबंधित है, तो आपको याद रखना है भाई कौन सा, कोंडागांव। अब आपके लिए थोड़ा सा मैं चर्चा कर लेता हूं कि एक पाषाण काल तो आप पढ़े थे, अब दूसरा ये महापाषाण कालीन क्या चीज होता है सर करके, तो महापाषाण काल कुछ चीज नहीं होता जी, कम से कम अगर किसी पाषाणकालीन स्थल पे 500 अगर क्या मिलते हैं, पत्थरों के घेरे मिलते हैं, जहां माना यह जाता था कि जो शव होता था उसको क्या करते थे, दफना देते थे, और उसके पूरे आजू बाजू पूरे उसके सराउंडिंग्स में लगभग कम से कम 500 अगर पत्थर मिले हैं। ऐसे पाषाणकालीन स्थलों को छत्तीसगढ़ के इतिहास में केवल पाषाणकालीन नहीं अपितु महापाषाणकालीन का क्या मिला है, दर्जा मिला है। अगर आप छत्तीसगढ़ के इतिहास का कोई सा भी बुक पढ़ते हो उसमें अगर आपको क्या मिलेगा, पाषाण काल मिलेगा। तो पाषाण काल में आपको दो चीजें मिलती है, केवल दो जिलों का उल्लेख मिलता है, जिसमें पहला जिला तो आपको मैं कोंडागांव बता दिया, दूसरा आपके पास एक जिला मैं बता देता हूं कौन सा, बालोद। इस बालोद जिला में आपको पांच जगहों का नाम बताना है जहां पे आपको पाषाणकालीन स्थल मिले। चूंकि आपको मैं प्राचीन छत्तीसगढ़ का इतिहास बता दिया हूं, आप उस वीडियो में जाके देखेंगे। अगर फिर भी नहीं मिला तब आप क्या करेंगे, यही चीज छोड़ दिया था मैं आपको किसमें, पाषाण काल में। तो आप मेरे को बताएंगे कि पांच जगह कौन कौन सा है। मैं आपको बता देता हूं, इसका ट्रिक है एकदम छोटा सा। जैसे क्या होता है, अमिताभ बच्चन जी आते हैं और बोलते हैं लेट्स प्ले कौन बनेगा करोड़पति। तो भाई करोड़पति बनने के पहले भी आपको कौन बनना जरूरी है, करोड़पति तो कोई भी बन जाएगा, लेकिन पहले करोड़पति बनने के पहले आपको कौन बनना जरूरी है ना। तो आप पेपर निकालोगे हंड्रेड परसेंट, कोई डाउट नहीं है, लेकिन पहले उस लेवल के आप अभ्यर्थी तो बनो। तो उसके लिए मैं बता देता हूँ komal Sir, और komal Sir खिलाएंगे क्या, के बी सी। तो आपके लिए ट्रिक है भाई, तो आप क से देख लेना, एस से देख लेना, के से देख लेना, ब से देख लेना और सी से देख लेना, आपको पांच नाम मिलेगा और ये पांचों नाम है K S K B C. Let's play कौन बनेगा किसका पति। तो भाई कौन बनेगा किसका पति खेलने के लिए आपको नौकरी लगाना है, जब नौकरी लगाओगे तभी तो शादी होगा क्या, ठीक है। आगे बढ़े क्या भाई, तो आगे चलना है हमको चौथे प्रश्न के लिए। <coughs> आप बोल रहे हैं क्या, तुरतुरिया क्यों प्रसिद्ध है? क्यों प्रसिद्ध है भाई तुरतुरिया? सबसे पहली तो आपको ये जानना है कि ये तुरतुरिया है कहाँ। तुरतुरिया आपके लिए किस जिले से संबंधित है भाई? बलौदा बाजार। पहला प्रश्न तो ये खुद ही है अपने आप में, बलौदा बाजार जिले से संबंधित आपके लिए जगह है। दूसरा ये है आपके लिए कौन सा? वाल्मीकि आश्रम। अब ये वाल्मीकि कौन है भाई? हमारे यहाँ रामायण हुआ था तो जो रामायण की रचना हुई थी, तो रामायण की रचना किनको, रचनाकार कौन माने जाते हैं? यही वाल्मीकि जी माने जाते हैं। तो ये वाल्मीकि आश्रम आपके लिए कहाँ संबंधित है? तुरतुरिया। और तुरतुरिया कहाँ से संबंधित है आपके लिए? बलौदा बाजार। हमारे <coughs> आराध्य हुए कौन? भगवान राम, माता सीता, उनके पुत्र हुए। दोनों पुत्रों का नाम क्या है? लव और कुश। ये तो लव और कुश की अगर आपको जन्म स्थली पूछे कि लव और कुश पैदा कहाँ हुए थे, तो लव और कुश छत्तीसगढ़ में पैदा हुए थे, छत्तीसगढ़ के बलौदा बाजार जिले में पैदा हुए थे, बलौदा बाजार के तुरतुरिया नामक एक गांव में पैदा हुए थे। आपको याद रखना है कौन? लव कुश की जन्म स्थली। क्लियर जी? आगे चले क्या? अगर मैं आपको ये भी बोलूंगा ना कि रामायण की जो रचना हुई है उसमें कुछ अंश या हो सकता है पूरा का पूरा कहाँ से संबंधित है? ये तुरतुरिया में। यहीं पे वाल्मीकि आश्रम में वाल्मीकि महाराज क्या करते थे? बैठे रहते थे और रामायण को बैठ के लिखते थे। तो आपको याद रखना है भैया, लिखे छे ऐसा नहीं बता सकता, मैं तो उनके बाजू में नहीं बैठता था पढ़ने के लिए। अब वो बताया लाइन टू लाइन, हाँ भैया ये ये लाइन को लिख दिया हूँ मैं, मैं नहीं था भैया, वो लिखे होंगे ऐसा मैं बोल रहा हूँ। क्लियर? आगे चले क्या? याद रखना है श्रृंगी ऋषि आश्रम। ये श्रृंगी ऋषि आश्रम आपको कहाँ पड़ता है? सिहावा पर्वत। अब देखिए भाई, यही श्रृंगी ऋषि हैं, इसी के एक जन शिष्य हुए थे, कौन? महानंदा, यही हुए थे क्या? इसका स्टोरी आपको कहाँ अपवाह प्रणाली में पढ़ाया था मैं, तो अगर नहीं देखे होगे तो वहां जाएंगे और देखेंगे। क्लियर जी? आपको याद रखना है क्या? सिहावा पर्वत। ये सिहावा पर्वत आपके लिए कहाँ पड़ता है? धमतरी में। तो आपके लिए आंसर हो गया कौन सा? धमतरी। कि श्रृंगी ऋषि आश्रम आपके लिए कहाँ है? धमतरी। चलते हैं लोमस ऋषि आश्रम। ये लोमस ऋषि आश्रम में ना बिकट जन फंसते हैं, बिकट कि सर ये धमतरी में आता है <clears throat> कि गरियाबंद में आता है? आप, मैं चाहता हूं पूछता है छत्तीसगढ़, आप बताइए कि ये धमतरी में आता है कि गरियाबंद में। बहुत सारे लोग को डाउट रहता है, इसीलिए मैं आपको छोड़ रहा हूं इसको। आपको मैं बता रहा हूं क्या, विवेक वर्धन आश्रम, ये विवेक वर्धन आश्रम इसको कौन, यति यतन लाल, यति यतन लाल के द्वारा क्या गया था जी, बनवाया गया था। और ये कहाँ से संबंधित है, महासमुंद जिले से। प्रश्न दोनों पूछा गया है, दोनों याद रखना है आपको। एक दो प्रश्न और पूछ रहा हूं जो आपके पेपर में आएंगे भाई, ठीक है। एक जन आदमी, एक महात्मा हुए हमारे पास, कौन, स्वामी आत्मानंद जी। ये स्वामी आत्मानंद जो है वो 1985 में गए थे कहाँ, नारायणपुर। तो वहां पे इन्होंने दो काम किया, एक मिशन की स्थापना की थी। आप उस मिशन, किस मिशन के थ्रू गए थे वो वहां, कहाँ पे, नारायणपुर, ये बताना है आपको 1985 में। और यहाँ कौन से आश्रम की स्थापना किए थे, आपको ये दोनों चीज बताना है। जो चीजें पेपर में पूछता है कुछ काम मैं आपको देते जा रहा हूँ ताकि आप काम को करते रहिए। अगर आपको याद होगा तो आप जरूर कमेंट करिएगा, अगर आप गलत बताओगे सही बताओगे सब में मैं रिएक्शन दूंगा। क्लियर जी, आपके लिए अभी हो गया क्या। चलते हैं हमारे अगले प्रश्न के लिए। छत्तीसगढ़ का शिमला किसे कहा जाता है? देखिए भाई यहाँ से चार प्रश्न हैं और आपको कम से कम चार पांच प्रश्न आपको यहाँ से बनेंगे। सबसे पहले लिखा है क्या, मेन पार्ट। हाँ भाई मेन पार्ट को बोलते हैं किसको, छत्तीसगढ़ का शिमला। अब आपको कंफ्यूजन होता है किसमें, शिमला में, और आपको कंफ्यूजन होता है कश्मीर में। आपको याद तो हो जाता है कि सर मैन पार्ट और चैतुरगढ़, एक को शिमला बोलते हैं दूसरे को कश्मीर। अब इसको याद कैसे करें, बिकट आसान है, बिकट। आपको याद रखना है ये शिमला कितने वर्ड का है, तीन। आपके लिए क्या याद रखना, कश्मीर इसको मान लो चार। तो याद रखना भैया तीन का चार वाले के साथ पेयर बनता है और चार वाले का पांच के साथ पेयर बनता है। मतलब कभी भी तीन पांच वाले के साथ नहीं होगा और कभी भी चार चार वाले के साथ नहीं होगा। तो आपको याद रखना है तीन चार चार पांच, क्लियर। तो इसको बोला जाता है छत्तीसगढ़ का शिमला। किसको, मैन पार्ट को। आपको याद रखना है चैतुरगढ़ छत्तीसगढ़ का कश्मीर, ठीक है जी। <clears throat> ये कहाँ पड़ता है, मैन पार्ट आपके लिए पड़ता है सरगुजा जिले से। आपको पूछता है चैतुरगढ़, चैतुरगढ़ कहाँ पड़ता है आपको, कोरबा में। क्लियर जी। आपको याद रखना है लाफागढ़, तो लाफागढ़ इसको बोला जाता है क्या, छत्तीसगढ़ का चित्तौड़गढ़। तो आपको याद रखना भाई छत्तीसगढ़ का चित्तौड़गढ़ किसको माना जाता है, लाफागढ़ को। याद रखना है गिरौदपुरी, गिरौदपुरी थोड़े देर पहले क्या बताए थे, छत्तीसगढ़ का कुतुब मीनार।
ठीक है जी, देखो चार प्रश्न आपको बन गया। आपको याद रखना मैन पार्ट इसी को बोला जाता है क्या, छत्तीसगढ़ का तिब्बत। ये आपके लिए मैन पार्ट एक शरणार्थी स्थल भी है, एक क्या है, शरणार्थी स्थल। शरणार्थी स्थल है। शरणार्थी स्थल क्या चीज होता है थोड़ा समझिए। जैसे अभी आप देखिए अफगानिस्तान को रिसेंट, वहां पे क्या हुआ, अचानक तालिबान आया और अपना पूरा वर्चस्व को स्थापित कर लिया। वहां की जो सरकार थी उसको हटा के खुद क्या किया, गवर्नमेंट को रेगुलेट करना चालू कर दिया। हुआ है कि नहीं? अब देखिए कुछ आपके लिए भारतीय वहां पे रहे होंगे। अब वो भारतीय अगर वा, वापिस भारत आना चाहेंगे तो हम क्या करेंगे, वो आएंगे भी ना तो समाज तुरंत उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाता। तो सरकार क्या करता है, जो जगह खाली रहता है ना उस जगह में जहाँ की जितनी आबादी आएगी, जितने पाक सॉरी अफगानिस्तान में जितने भारतीय होंगे उनको उठा के लाएगा और एक जगह में जो जगह खाली रहेगा वहां लाके छोड़ देगा, उसी को बोला जाता है शरणार्थी स्थल। तो आप मेरे ये बताएं, छत्तीसगढ़ में तीन शरणार्थी स्थल है, ठीक है जी। आपके लिए एक हो गया, मैं आपको जिले का नाम बता रहा हूं। आपको एक तो देख लिए कौन सा, सरगुजा, सरगुजा में है। सरगुजा का आपके लिए क्या है, सरगुजा। सरगुजा में आपको मिल गया मेन पार्ट। दूसरा आपको जगह बता रहा हूं मैं रायपुर। रायपुर में एक छोटा सा कस्बा है, उस कस्बा का नाम बताइए, और वो अपने किसके लिए <clears throat> चित्रकला के लिए और मूर्ति के लिए बहुत फेमस जगह है रायपुर में, रायपुर के जस्ट बाजू में। क्लियर जी? आपको बताना है तीसरा, तीसरा एक जगह पड़ता है आपको कांकेर में, तो कांकेर <coughs> में कौन सा जगह है ये बताना है आपको, कमेंट करके बताना है भाई। पूछता है छत्तीसगढ़, आपको मैं जितनी चीजें यहाँ पूछता हूँ या बताता हूँ वो कभी ना कभी पेपर में आया रहता है या आने का संभावना रहता है। क्लियर जी? तो आप धीरे धीरे पढ़ते चले, धीरे धीरे बढ़ते चले। क्लियर आपको हुआ <clears throat> पांच क्वेश्चन। छठवें में चलते हैं। पूछ रहा है पंचकोशी धाम का केंद्र माना जाता है, तो आपको याद रखना है कौन, कुलेश्वर महादेव। ये कुलेश्वर महादेव कहाँ पड़ते हैं आपको, राजिम में। और राजिम कौन से जिला में आता है, गरियाबंद। तो आपको वो दोनों रूप में पूछ सकता है, किस जिले में है आपके लिए कुलेश्वर महादेव मंदिर, या पूछ सकता है किस स्थान पे जगह है आपके लिए राजिम। यही राजिम इसे क्या बोला जाता है, त्रिवेणी संगम, या इसी बोल सकते हैं क्या अपन, छत्तीसगढ़ का प्रयाग बोलते हैं ना का। कौन कौन से नदी का, तीन नदियों का संगम है। आप मेरे को बताइए, पूछता है छत्तीसगढ़। आपको जब मैं महानदी <laughs> पढ़ाया था बताया था आपको राजिम, तो कौन कौन से तीन नदियों के मिलने से त्रिवेणी संगम बोलते हैं, जिसे क्या बोलते हैं, छत्तीसगढ़ का प्रयाग। जैसे ओरिजिनल प्रयागराज जाओगे तो वहां माना जाता है गंगा, यमुना और सरस्वती। हालांकि सरस्वती माता भी आपको दिखाई नहीं देती, तो गंगा और यमुना <coughs> दोनों का जो क्या संगम है उसी को बोला जाता है क्या? प्रयाग। तो जैसे वो हम उनके लिए क्या है, पवित्र है, पूरे देश के लिए पवित्र है, वैसे हम पवित्र जगह मानते हैं किसको? राजिम को, छत्तीसगढ़ का प्रयाग। क्लियर जी? याद रखना है आपको क्या? गंधेश्वर महादेव। आपको अगर ये चीज मैप में देखना है तो मैं आपको बता देता हूं, एक लाइन में पड़ता है सबका सब। आप ये देखिए, देखिए भाई ये ऐसा, ये देखिए, ठीक है। अब यहां से अगर हम लोग क्या लेते हैं, महानदी। महानदी यहां से निकला कहाँ? सिहावा नगरी से। सिहावा नगरी से गया क्या कहाँ? कांकेर। कांकेर के बाद वो कहाँ पहुंचा? बालोद। बालोद के बाद फिर कहाँ पहुंचा? धमतरी। धमतरी के बाद ये पहुंचा यहाँ चंपारण्य मतलब रायपुर। उसके बाद ये है हमारे लिए कौन सा जगह? राजिम। राजिम के ऊपर एक जगह पड़ता है कौन सा? सिरपुर। तो आपको एक जगह याद रखना है सिरपुर। यहाँ आपको एक जगह याद रखना है राजिम। तो राजिम में हमारे लिए कौन से? कुलेश्वर महादेव। कुलेश्वर महादेव हमारे लिए है सिरपुर। सिरपुर में हमको पड़ते हैं गंधेश्वर महादेव। उसके बाद आगे जाएंगे, ये हमारे लिए जिला पड़ता है कौन सा? बलौदा बाजार। तो जैसी बलौदा बाजार जाएंगे तो बलौदा बाजार, ये बलौदा बाजार, ये फिर जांजगीर चांपा, शिवरी नारायण, ये आपके लिए कहाँ है? रायगढ़। रायगढ़ के बाद वो सीधा चल दिया उड़ीसा। तो ये जगह पड़ता है हमारे लिए कौन सा? पलारी। तो पलारी में बैठते हमारे लिए कौन से? सिद्धेश्वर महादेव। इसलिए डायग्राम बनाया हूं, हो सकता है इसको पूछ दे कि गंधेश्वर महादेव जो मंदिर है किस नदी के किनारे है, कुलेश्वर महादेव का जो मंदिर है किस नदी के किनारे है, आपके लिए सिद्धेश्वर महादेव मंदिर किस नदी के किनारे है। अगर आप कहाँ के हो गए? बलौदा बाजार। बलौदा बाजार वाले अब ये बोलेंगे <coughs> कि सर जो महानदी है पलारी से बहुत दूर है। आपके और मेरे मानने से कुछ नहीं होता, मानने से होता है छत्तीसगढ़ पीएससी के और छत्तीसगढ़ व्यापम के। तो छत्तीसगढ़ पीएससी और व्यापम जो है पलारी को बैंक ऑफ सिटी या किनारे स्थित स्थल मानता है किसके? महानदी का। इसीलिए आपको याद रखना सिद्धेश्वर महादेव महानदी के किनारे स्थल आपके लिए क्या माना जाता है? एक स्थल माना जाता है। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है सिद्धेश्वर, आपको याद रखना है गंधेश्वर, आपको याद रखना है कुलेश्वर। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? देखिए अगला चलते हैं <coughs> लक्ष्मणेश्वर महादेव मंदिर। अब इसी में अगर हम आगे पहुंचे थे, ये जगह है हमारे लिए कौन सा? शिवरी नारायण।
तो ये जो शिवरी नारायण जगह है, ये शिवरी नारायण के बाजू में यहाँ छोटा सा आपके लिए एक जगह पड़ता है खरौद। अब इसका कहानी थोड़ा आप सुन सकते हैं, मैं आपको रामायण काल में ऐसे बताया ही, आप पुराना पिछला वीडियो देखेंगे वहाँ सब मिल जाएगा। तो ये खरौद है, यहीं पे आपको मिलता है सबरी आश्रम। तो जब आप सबरी आश्रम देखोगे तो यहीं पे क्या होता है, भगवान राम और लक्ष्मण जी आए रहते हैं। अब भगवान राम को क्या जूठे बेर क्या करना रहता है, खिलाना रहता है माता सबरी द्वारा। अब वो क्या करती है, अपने आराध्य को भगवान श्री राम को उसको समर्पित करते हैं और श्री राम जी जो है वो एकदम मगन हो खा रहे हैं। अब जो सबरी रहती है वो क्या करती है कि जूठे बेर जूठे बेर को खिलाई, ऐसे बोला जाता है ना। इसका मतलब ये होता है कि भाई जब वो बोर बोर होता है ना, छत्तीसगढ़ी में बोर बोलते हैं बेर को, तो जो बोर था उसको वो खा खा के देख रही थी कि कोई खट्टा वाला भगवान को मत चले जाए। और दूसरा, जब बोर खाओगे तो कढ़ा रहता, कढ़ा मतलब क्या हो गया, सड़ जाया रहता, उसमें कीड़ा पड़ जाया रहता। <clears throat> अब एक तो हमारे कौन भगवान लक्ष्मण थोड़े गुस्से में रहते थे हमेशा, भगवान राम को दिए एकदम लिबरल, एकदम उदारवादी, एकदम सहज, एकदम सरल भगवान। लक्ष्मण जी थोड़े से थे, उनके में एटीट्यूड था भाई, माना जाता है कि थोड़े अच्छे भगवान थे करके। अब तो ताबड़तोड़ भगवान थे, उनको जब दिए तो खाए नहीं, क्यों, कोरोना चल रहा था, बोल दिए कागरो जूठा खाना मना है करके, नहीं खाए। अब नहीं खाए तो क्या हुए, फेंक दिए भैया। अब गए कहाँ <coughs> जब श्रीलंका युद्ध हुआ तो युद्ध में उनको क्या पड़ जाता है, मेघनाथ बांध पड़ता है, और वो वैक्सीनेट नहीं हुए थे ना। इधर राम भगवान तो क्या बोर को खा दिए, वैक्सीनेट हो गए, और इधर भगवान लक्ष्मण वैक्सीनेट नहीं हुए। तो जब भगवान राम वापिस आए ना माता सीता को लेकर, तो यही जो जगह है खरौद पे अपने हाथ से, अपने हाथ से क्या किए थे, शिवलिंग स्थापित किए थे। इसीलिए ये जो शिवलिंग है इसका नाम क्या है, लक्ष्मणेश्वर महादेव। लक्ष्मण भगवान के हाथों से स्थापित है, इसीलिए इसको बोला जाता है छत्तीसगढ़ का काशी। तो आपको ये बार बार पेपर में पूछता है कि छत्तीसगढ़ का काशी किसको बोलते हैं, तो आपको याद रखना जब भगवान लक्ष्मण रामगमन <coughs> जो पथ बना है ना, तो रामगमन पथ आपको ऊपर से नीचे मिलेगा। लेकिन जब ये क्या किए थे, श्रीलंका से वापस आए थे तो अपने हाथ से एक ठो शिवलिंग का स्थापना किए थे, उसी शिवलिंग को बोला जाता है क्या, लक्ष्मणेश्वर महादेव, या इसी को बोलते हैं लखनेश्वर। आपको लखनेश्वर बोले, आपको लक्ष्मणेश्वर बोले, क्योंकि हम लोग क्या बोलते हैं, राम लक्ष्मण और राम लखन, तो उसी को लक्ष्मणेश्वर बोल देगा, उसी को लखनेश्वर बोल देगा। है छत्तीसगढ़ का काशी, आपको याद रखना कौन, खरौद। आपको मैं पूछ रहा हूं वो कौन सा पांडुवंशी शासक था, जिसने क्या किया था, खरोद को स्थापित करवाया था। क्या स्थापित करवाया था, इसका निर्माण कराया था इस जगह का। <coughs> आपको कमेंट करके बताना है। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या? ठीक, आंसर तो बता दिया था, आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारे लिए कौन सा, ठीक है जी, बोल रहा है निम्न में से कौन सा <coughs> विष्णु मंदिर नहीं है। सबसे पहले क्या लिखा है आपको, लक्ष्मण मंदिर। आप ये बताइए लक्ष्मण मंदिर है कहाँ? जब हम पांडु वंश पढ़े थे उसी में देखे थे कि मैं सब बता दिया हूं भाई, वही बताया बताया चीज बता रहा हूं। आप लक्ष्मण मंदिर पढ़े हो, लक्ष्मण मंदिर कहाँ पे आपके लिए, सिरपुर पर। और ये क्या है आपके लिए, विष्णु मंदिर है ना भाई, बताए थे क्या, ये आपके लिए क्या है, विष्णु मंदिर है। इसको कौन बनवाया था, रानी वाष्टा के द्वारा बनवाया गया था। किसके लिए, अपने पति हर्षगुप्त के याद में। सब बता दिया हूं, सब प्रश्न पूछा हुआ है, आपको पूछेगा इन लोग कौन थे, पांडुवंशी थे भाई। इसीलिए जो पांडुवंश है इसको बोला जाता है क्या, छत्तीसगढ़ में मंदिर निर्माण का काल। और ये जो आपके लिए क्या था, विष्णु मंदिर था या सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर है, ये है छत्तीसगढ़ का पहला ईंटों निर्मित मंदिर। इसीलिए तो इसको बोला जा रहा है क्या, छत्तीसगढ़ में मंदिर निर्माण का काल। किनके काल को, पांडुवंशी का, रानी वाष्टा का। आपको याद रखना ये जो लक्ष्मण मंदिर है ये आपके लिए क्या है, एक विष्णु मंदिर। क्लियर जी, आपको याद रखना राजीव लोचन मंदिर। राजीव लोचन मंदिर का इतिहास भी आपको मैं बताया था जब मैं आपको पढ़ा रहा था नल नागवंश। नल नागवंश <coughs> इसी में हमारे पास एक जन कौन हुए थे, शासक हुए थे, नाम क्या था उनका, विलासतुंग। ये जो विलासतुंग थे इन्होंने 700 से 740 ईस्वी में आपके लिए राजीव लोचन मंदिर का क्या कराया था, स्थापना कराया था। और ये जो राजीव लोचन मंदिर है ये अपने आप में क्या है, एक विष्णु मंदिर है। ये पेपर में बार बार पूछता है कि ये जो राजीव लोचन मंदिर है ये शिव मंदिर है कि विष्णु मंदिर है। विष्णु मंदिर जांजगीर चांपा। तो आपको ये बताइए जाजल्यपुर की स्थापना किसने करवाया था? जाजल्यपुर, जाजल्य देव। सब पूछता है, बार बार बता दे रहा हूँ, जाजल्य देव। तो जाजल्य देव प्रथम ने क्या कराया था, जाजल्यपुर की स्थापना कराई। और जब अपना राजपाट का प्रारंभ किया तब यहीं पे क्या, चतुर्भुजी चतुर्भुजी विष्णु मंदिर का निर्माण कराया। चतुर्भुजी विष्णु मंदिर का क्या कराया था? निर्माण कराया था। इसी को बोला जाता है नकटा मंदिर। इसी को पूछा जाएगा आपको भीमा मंदिर, चाहे वो बोले भीमा मंदिर, चाहे वो बोले नकटा मंदिर, चाहे बोले चतुर्भुजी विष्णु मंदिर। कहाँ है ये? जांजगीर चांपा। आपको याद रखना देवबलौदा, ये देवबलौदा <coughs> पड़ता है आपको कहाँ? कुम्हारी में। और ये है आपके लिए एक शिव मंदिर। अच्छा, कई लोग तो कुम्हारी जानते नहीं होंगे कौन से जिला में है भाई, ये है दुर्ग जिला में। कभी कभी क्या होता है, जैसे मैं पूरे छत्तीसगढ़ को घूम लिया हूँ, सिर्फ जसपुर नहीं गया हूँ, कुनकुरी, कुनकुरी बस नहीं गया हूँ, जसपुर, उसके बाद मैं उधर सरगुजा तक चल दिया हूँ और इधर पूरा गया हूँ बस्तर तक। आपको मेरे को वहाँ सिर्फ सुकमा बचा है, इंद्रावती भी मैं घूम के आ गया हूँ, मतलब बीजापुर भी घूम डाला हूँ। तो छत्तीसगढ़ के केवल दो जिले बचे, एक आपके लिए सुकमा और दूसरा आपके लिए कौन सा जगह है? जसपुर। तो मेरे को ऐसा लगता है मैं सब घूम लिया हूँ तो मेरे को सब याद है, लेकिन होता यह है कई बार हम बताते बताते हम ही भूल जाते हैं, अपने में खो जाते हैं। तो आपको हमेशा जब कोई जगह पढ़ोगे तो वहाँ का जिला याद होना जरूरी है। क्लियर जी? जिला याद रहेगा तभी आपको मजा आएगा, क्योंकि पेपर में डायरेक्ट जिला पूछता है। मैं लेकिन आपको बता रहा हूँ वो कौन से संप्रदाय से संबंधित है, वो कौन से पंथ से संबंधित है, वो कौन से धर्म से संबंधित है। क्लियर? आगे बढ़े क्या? तो ये आपको याद रखना है। आप मेरे कमेंट करके दो चीज और बताएंगे। एक आपके लिए <coughs> जगह है खल्लारी, खल्लारी में भी एक आपके लिए विष्णु मंदिर पड़ते हैं। तो आप बताएंगे खल्लारी में जो विष्णु मंदिर है इसका निर्माण कौन करवाया था और कब करवाया था। कब आपके लिए थोड़ा हार्ड हो जाएगा, लेकिन अगर आप बुक पढ़ रहे हो, आप इंटरनेट चला रहे हो तो आपको मिल जाएगा। ये कौन इंपॉर्टेंट है, कौन पूछा जाता है पेपर में, तो कौन बनवाया था ये आप मेरे कमेंट करके बताएं। पूछता है छत्तीसगढ़। क्लियर? आगे बढ़े क्या जी? अगला प्रश्न हमारे लिए, अच्छा इसमें आंसर बताया था क्या? आंसर आपके लिए आएगा कौन सा? देवबलौदा। ये हमारे लिए विष्णु मंदिर नहीं है, मतलब ये तीनों है। चौथा आपके लिए एक जगह मिल गया, कौन सा? विष्णु मंदिर खल्लारी। खल्लारी आपके लिए कहाँ पड़ता है? महासमुंद। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? <coughs> अगला याद रखना है, सुमेलित नहीं है पूछ रहा है, मतलब तीन सही जवाब है, गलत जवाब है। पचराही, पचराही <coughs> कबीरधाम में है क्या? है। दूसरा याद रखना है क्या? महेशपुर। महेशपुर आपको कहाँ पड़ता है? सूरजपुर। ये नहीं पड़ता है भैया। आगे चलते हैं, कौन सा? डीपाडी, डीपाडी बलरामपुर, हाँ पड़ता है ये। उसके बाद केवटिन मंदिर, बरम किला सरिया, ये है अभी आपके लिए जिला कौन सा?
रायगढ़। अब देखते हैं पचराही, पचराही कबीरधाम में है, आपके लिए एक पुरातात्विक स्थल है। बार बार पूछता है कि पचराही जो पुरातात्विक स्थल है वो छत्तीसगढ़ के किस जिले से संबंधित है। आपको याद रखना कौन सा, कबीरधाम। इसमें क्या मिला था अगर जानना चाहोगे, यहाँ मिला है उमा महेश्वर की मूर्ति। उमा महेश्वर <coughs> उमा महेश्वर मतलब सीधा सीधा बोल सकते हैं क्या, शंकर और पार्वती। क्लियर जी, याद रखना है महेशपुर। ये जो महेशपुर है और एक डीपाडीह है, आपके लिए याद रखना है कौन से नदी के किनारे पड़ता है। ये दोनों पुरातात्विक स्थल ये पूछा जाता है आपको बार बार, तो ये दोनों पुरातात्विक स्थल के ऊपर एक बार चर्चा कर लेते हैं। ये आपके लिए कौन सा, डीपाडीह। तो आपके लिए एक नदी है कन्हार, अपन लास्ट क्लास में इसको डिस्कस किए थे, किसको, कन्हार नदी को। तो ये कन्हार नदी के किनारे स्थित स्थल है ये। आप आप मेरे को ये बताइए कि कन्हार नदी का उद्गम किस जिले से होता है। आपको मैं बता दिया था भाई, ठीक है, आपको मैं उद्गम स्थल भी बताया हूं, आप मेरे कमेंट करके बताएं। उसके बाद याद रखना आपको महेशपुर, ये महेशपुर सूरजपुर में नहीं अपितु किस में पड़ता है आपको, बलरामपुर में, ठीक है जी। तो आपको याद, अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, ये सरगुजा में पड़ता है भाई, मैं भावनात्मक हो गया था। आपको याद रखना है क्या, सरगुजा। <clears throat> ये डीपाडीह ये आपको पड़ता है कहाँ पे, बलरामपुर में। तो इसको याद रखना है सरगुजा। तो ये जो सरगुजा है आपके लिए एक नदी है, कौन सा, सरगुजा की जीवन रेखा, नाम क्या है, रिहंद। तो रिहंद नदी के किनारे स्थित स्थल है भाई। तो ये दोनों रूप में आपको प्रश्न पूछता है। आपको याद रखना है केवटिन दाई मंदिर ये आपके लिए कहाँ पड़ता है, बरम केलासरिया, जगह का नाम याद रखना है कौन सा, रायगढ़। क्लियर, आगे बढ़े क्या, इसको माना जाता है ये कलचुरी कालीन एक मंदिर है, ये भी एक शिव मंदिर है भाई। तो आपको ऐसे नहीं केवटिन दाई मंदिर दिख गया तो आपको याद रखना है एक शिव मंदिर है। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, अगला चलते हैं। तेलिन दाई मंदिर कहाँ स्थित है, यहाँ से आपको कम से कम दस प्रश्न बनेंगे, पहले से बता दे रहा हूँ। तेलिन दाई मंदिर कहाँ स्थित है, तो तेलिन दाई बोल रहे हैं, तो मैं आपको क्या बोला था, केस, केस में क्या लगाया जाता है, ऑयल, ऑयल को क्या बोलते हैं, तेल। जैसे मैं तेली तो मेरा बाल, तो आपको याद रखना केश काल तेलिन दाई मंदिर। तो ये केशकाल घाटी कहाँ पड़ता है आपको, कोंडा गांव में। <coughs> यही कहाँ पड़ते हैं भाई, बारह मोड़ पड़ते हैं। इसी बारह मोड़ को क्या बोला जाता है, बस्तर का प्रवेश द्वार बोलते हैं ना होशियार लोग। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, दस बार लिखो, याद होना चाहिए आपको। याद रखना यही केशकाल घाटी, यही क्या था आपके लिए, महानदी एवं गोदावरी का क्या है, ये जल विभाजक है। आप पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे लास्ट क्लास में, बताया था ना, तो आपको याद रखना है जल विभाजक। आपको याद रखना है कौन सा जगह, कोंडागांव। अच्छा, यहीं पे अभी एक जगह आ रहा है, कौन सा, लिमदरहा, लिमदरहा डे रिजॉर्ट। ये लिमदरहा डे रिजॉर्ट का एक खास बात यह है कि छत्तीसगढ़ का यह पहला रिजॉर्ट है जहां अंतर्राष्ट्रीय व्यंजन मिलेगा। अंतर्राष्ट्रीय व्यंजन मतलब जैसे हम लोग छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया, मैं जैसे कि एकदम भूखा जाए, मेरे का अगर एक दिन में सात आठ lecture हो गया और अति टाइप का पढ़ा दिया फुल जोश जोश में, होता ये है कि <clears throat> मैं एकदम ज़्यादा जोशीला नहीं हो सकता किसमें, ऑनलाइन में। एकदम जोर जोर से एकदम पावरफुल तरीके से पढ़ाओगे ना आप, ऑफलाइन क्लास में लिख दोगे, बच्चा सामने बैठा रहता है, कभी चीज़ों को एकदम जोर से बोलो, कभी चीज़ों को धीरे कर दो, उसको आ जाता है समझ। ऑनलाइन में दिक्कत यह है कि मॉडरेट होना पड़ता है, आप एकदम ज़्यादा जोर से नहीं बोल सकते ना, एकदम धीरे नहीं हो सकते, आपको सामंजस्य बैठा के रखना पड़ता है। तब क्या होगा, <clears throat> इधर से गया मेरे मन माड़े भूख लगा, मन माड़े, पेट में पूरा चूहा नहीं दौड़ रहा है, पूरा कुकुर बिलाई सब दौड़ रहा है करके, एकदम मन माड़े भूख लगा। छत्तीसगढ़िया आदमी हमको इज्जा पिज्जा अंगाकर रोटी, हम लोग अंगाकर रोटी खाने वाले हैं भाई, हमको लगता है मन माड़े भूख, हम लोग को चाहिए रहता है भात। अब सोचो आप कहाँ गए, अमेरिका गए, लंदन गए, और आपको एकदम मन माड़े भूख लग रहा है और कोई बोल दिया कि मैं आपको क्या दूंगा, भात। समझ रहे हो कितना मजा आ जाएगा। वैसी अगर कोई क्या आएगा, विदेशी आदमी आएगा, उसको अपने देश का व्यंजन चाहिए रहेगा, तो लिमदरहा डे रिजॉर्ट आपके लिए कहाँ है, केशकाल घाटी कोंडागांव में, यहाँ मिलेगा उसको अपने देश का व्यंजन, इसी को बोलेंगे अंतर्राष्ट्रीय व्यंजन। क्लियर जी, आपको याद रखना है दंतेवाड़ा, ये दंतेवाड़ा में है आपके लिए क्या, दंतेश्वरी माता मंदिर। <coughs> आपको याद रखना दंतेश्वरी माता मंदिर, इसके संस्थापक या इसके स्थापना किसने करवाया था भाई, एक जन आदमी था काकतीय वंश का, वंश के संस्थापक, नाम क्या है भाई इनका, संस्थापक का, इनके संस्थापक का नाम है आपके लिए कौन, अन्नमदेव। अन्नमदेव जब क्या करते हैं, काकतीय वंश का क्या करते हैं जी, प्रारंभ चालू करते हैं, अपने वंश का पूरा स्थापना करते हैं, उसके बाद उसको आगे बढ़ाते हैं। तो ये दंतेश्वरी माता मंदिर अपने आराध्य देवता के रूप में, एक आराध्य देवी के रूप में इसका स्थापना करते हैं। उसके पश्चात अपने पूरे वंश का संचालन करते हैं। आदमी का नाम याद रखना है कौन, अन्नमदेव। क्लियर जी, ये अन्नमदेव कब आए थे छत्तीसगढ़, लगभग तेरह सौ चौबीस ईस्वी में, तो उसके बाद बना है। अच्छा ये जो नदी है किस, सॉरी ये जो आपके लिए मंदिर है किन नदियों के किनारे है भाई? तो नदी याद रखना है आपको कौन सा, डंकिनी, और आपको याद रखना है संखिनी। अब ये संखिनी से भी आपको एक प्रश्न बनता है, ये संखिनी क्या है, इसी को बोलते हैं रक्ताभ, छत्तीसगढ़ की सबसे प्रदूषित नदी। आपको मैं एक बार नहीं लिख रहा हूँ, सब चीजों को बता चुका हूँ, पिछले एक दो और lecture में बताया हूँ, इसलिए आप देखोगे पूरा पेज जो है वो भर जाता है। भर इसलिए जाता है, आप चीजों को धीरे धीरे क्या कर रहे हो जी, बढ़ा रहे हो, क्योंकि छोटा मिलाते जाओ बड़ा बनाते जाओ। क्लियर जी, आगे चलेगा। अगला देखना है हमको कौन सा, रतनपुर। ये जो आंसर तो हो गया कौन सा, केशकाल घाटी। हमको देखना रतनपुर। रतनपुर में हमारे लिए कौन सी माता है, महामाया माता। ये जो महामाया माता का मंदिर है ये हमारे लिए कहाँ, रतनपुर में। ये कब, लगभग 1050 ईस्वी में रत्नदेव प्रथम के द्वारा जब <coughs> रतनपुर की स्थापना की गई तभी एक माता का स्थापना कराया गया था। ये आपके लिए कहाँ है, रतनपुर में। एक महामाया मंदिर आपको रायपुर में भी है। आप रायपुर जाओगे तो रायपुर पुरानी बस्ती में आपको मिलेगा एक और महामाया माता मंदिर। तो आपको अगर ऑप्शन में रायपुर और आपके लिए बिलासपुर या बिलासपुर के जगह रतनपुर दे देगा, दोनों आंसर सही हैं, क्योंकि महामाया मंदिर एक तो कहाँ पे भी है, रायपुर में। एक महामाया मंदिर हमारे पास कहाँ है, रतनपुर में। चलते हैं धमतरी। धमतरी में आपको तीन ठो प्रश्न पूछता है भाई, ठीक है। जब भी आप गंगरेल गए होगे घूमने के लिए, तो जब आप दर्शन के लिए जाते हो तीन माता आपको मिलती है। आप एक पढ़ चुके हो तेलिन दाई, यहीं पे मिलता है आपको तेलिन सती मंदिर। और आपको बिकट कंफ्यूजन होता है पेपर के दिन तो एकदम ज्यादा, दोनों अगर ऑप्शन एक साथ दे दिया कि केशकाल घाटी में कौन सी माता विराजमान है, ऑप्शन में पहला दे दिया तेलिन सती और दूसरा में दे दिया तेलिन दाई। जैसे तेल लगाने के बाद दिमाग पूरा चिटिया जाता है ना, वैसे ही आपका दिमाग चिटिया जाएगा, आपको कुछ समझ नहीं आएगा उतने टाइम कि कौन सा जवाब देना है। <coughs> केशकाल घाटी है भाई, तो केशकाल, केस में क्या लगाते हो, तेल। तो पहली क्या पढ़े थे, मैं केशकाल घाटी पढ़ाया था ना, आपको याद रखना है तेलिन दाई, आपको याद रखना है धमतरी। धमतरी मतलब क्या, गंगरेल। तो गंगरेल में हम लोग ताश खेल रहे थे, सत्ता किसके पास आया था, तो गंगरेल डैम याद आना चाहिए, ताश का पत्ता याद आना चाहिए, उसमें सत्ता याद आना चाहिए, तब याद आएगा आपके लिए क्या, तेलिन सत्ती मंदिर आपके लिए कहाँ पे है, धमतरी। मान लो कोई तेल बिकट लगा रहा है, बहुत। जैसे आप सरकारी स्कूल में पढ़े हो, मैं पढ़ा हूँ भैया सरकारी स्कूल में। सरकारी स्कूल में ये होता था, आज से लगभग पंद्रह साल पहले की बात है, जब हम लोग पढ़ते थे, आए बांट ठंड पड़ता है ठंडी के दिन में, और पहले ये सब दुनिया भर का महंगा महंगा तेल नहीं आता था, एक ही तेल चलता था, क्या नारियल तेल। नारियल तेल में ऐसे लगा गए और पूरा बाल एकदम चिपक के पूरा सपट जाता था, क्योंकि नारियल तेल जम जाता है ठंडी के दिन में। आप देखे हो <coughs> बाहर में गुरुजी बैठा रहे कहाँ, धूप के नीचे, एकदम ऐसी लगता है ना, बाहर में बैठा देते हैं। अब हो रहा है क्या धूप, और वो जो तेल है वो धीरे धीरे टपक टपक के टपक टपक के नीचे, और आदमी बोल रहा है हम करिया रहे हैं। भाई आए बाएं तेल लगाओगे तो करियाओगे ही ना, तो करियाना मतलब क्या होता है, बिलई बोलते हैं कि नहीं बोलते, किसी लड़की की बिलई बोल दो, उसके बाद जो उसके अंदर का अंगार फूटेगा ना उसमें बोहा जाओगे। तो आपको याद रखना क्या, तेलिन सती मंदिर, तेल से आपको याद रखना बिलई माता मंदिर। तो आपको बिलई माता मंदिर भी कहाँ पड़ेगा, इसी धमतरी में। क्लियर जी। आप मान लो किसी लड़की को, किसी लेडीज को किसी को बोल दिए बिलई, फिर उसके अंदर का ना आप दुर्गा माता, काली माता, सरस्वती माता, जितना माता है सब उसके अंदर सवार हो जाएगा। और आपके ऊपर जो बम का गोला फूटेगा ना वो हिरोशिमा और नागासाकी से भी खतरनाक रहेगा। तो आपको याद रखना अंगार, तो आपको याद रखना है क्या, अंगार मोती मंदिर। तो ये मंदिर भी आपको कहाँ मिलेगा, इसी धमतरी में। तो आपको देख रहे हो प्रश्न कितने सारे बन रहे हैं, जितना चीज लिखा हूं सबको कभी ना कभी आपको पेपर में पूछा है। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, <coughs> चलते हैं आखिरी प्रश्न के लिए। एशिया का दूसरा सबसे बड़ा चर्च कहाँ है? पूरे एशिया का बोल रहा है भाई, छत्तीसगढ़ और भारत का नहीं बोल रहा है, वो भी दूसरा सबसे बड़ा चर्च की बात कर रहा है। आपके लिए ऑप्शन है बारसूर, दूसरा दिया है कुनकुरी, तो कुनकुरी कुनकुरी राइट है, लेकिन कुनकुरी पड़ता कहाँ है, जसपुर में। तो आपके लिए ऑप्शन में कुनकुरी भी हो सकता है, ऑप्शन में आपको जसपुर भी हो सकता है। देखते हैं बारसूर, <coughs> बारसूर कहाँ पड़ता है, एक जिला दंतेवाड़ा, तो आपको याद रखना है दंतेवाड़ा में पड़ता है बारसूर। उसके बाद रत्नपुर या रतनपुर याद रखना है, ये आपको कहाँ पड़ता है, बिलासपुर में। आपको याद रखना तकिया, ये तकिया आपको कहाँ मिलता है भाई, सरगुजा में। ये आपको चार प्रश्न यहाँ से बन रहे हैं। अब आपको याद रखना बारसूर, बारसूर को, बारसूर में आपके लिए मामा भांचा मंदिर, पूछा हुआ है प्रश्न। अब मान लो, समझ लो मामा और भांचा, आप भांचा लोग सबसे ज्यादा सेफ रहते हैं जब वो अपने मामा के घर जाते हैं, आए बाएं मारते हैं घर में, तो घर में कुकुर टाइप ठोठाई ठेठाई होता है आपका, इतना मारे इतना मारे, आप अपने मामा के घर जाए बिकट खुश। एक तो नानी पैसा के ऊपर पैसा दे रही है, मामी दुनिया भर का आपको चीज बना बना खिला रही है, और मामा सिर्फ आपका कान ऐंठ सकता है, मार नहीं सकता, क्योंकि हमारे यहाँ मामा लोग पैर छूते हैं, क्योंकि हम लोग को कौशल्या माता, ठीक है ना भाई, राम भगवान है, राम भगवान को भांचा बोला जाता है। तो हम जितने जन बल्कि असुर हों, लेकिन वहाँ सुर का दर्जा दिया जाता है, देवता का दर्जा दिया जाता है। तो आपको याद रखना मामा भांचा मंदिर, और आदमी अपने मामा घर जाके पूरा जानवर टाइप हंसता है तो पूरा उसके बत्तीस दांत दिखते हैं, तो आपको याद रखना है क्या, बत्तीसा मंदिर। और मान लो आपको नानी बिकट खिला रही, बिकट, जैसे मेरा देख रहा हूँ थोड़ा थोड़ा पेट निकल गया, इसलिए भाई क्योंकि Competition Community वाले आए बाय मेरे खिला रहे। अब इन सब का स्नेह है भाई, प्यार है, दूसरे के टिफिन खाओगे और ताबड़तोड़ खाओगे, आदमी ज़्यादा बॉडी बनाता है। क्लियर जी? तो आपको याद रखना मामा भांचा मंदिर, बत्तीसा मंदिर, और एक जन भगवान जिनका खाने के बाद पेट निकल जाता है, नाम क्या है, गणेश भगवान। <coughs> तो आपको पूछेगा विशाल गणेश प्रतिमा या जुड़वा गणेश प्रतिमा, ये <coughs> ये भी आपको कहाँ संबंधित है, बारसूर से। क्लियर जी? आपको इसी में पूछेगा चंद्रोदित्य मंदिर, आपको इसी में पूछ देगा चंद्रोदित्य सरोवर। ये सब प्रश्न एक दो तीन चार पांच, ये सब के सब पांचों पांचों प्रश्न पूछे जाते हैं बारसूर से। कोई भी आपको मंदिर का नाम रैंडम दे देगा और पूछेगा किस स्थल से संबंधित है, आपको बताना है बारसूर। ये बारसूर आपके लिए इंद्रावती नदी के किनारे है, ये प्रश्न भी पूछा है, इंद्रावती नदी के किनारे स्थित स्थल है। कहाँ पे पड़ता है भाई, दंतेवाड़ा में। आपको बताना है कुनकुरी, कुनकुरी के बारे में तो हम बता दिए, आपको याद रखना है रत्नपुर या फिर बिलासपुर। ये यहाँ पे क्या है हमारे लिए, महामाया माता, अभी थोड़े देर पहले डिस्कस किए थे क्या। आप ये बताओ, आप बिलासपुर के हो, मैं भी बिलासपुर COCO, अगर बिलासपुर COCO में मैं हूं तो आपको बताना ये है कि ये जो रतनपुर है तो रतनपुर में महामाया माता मंदिर है, साथ में और कौन-कौन से पर्यटन स्थल है, तीन चार ठो आपको मंदिर मिलेगा, एक हनुमान जी का बिकट बड़ा मंदिर मिलेगा। तो सब मंदिर का आप नाम मेरे कमेंट करके बताओ, पूछता है छत्तीसगढ़। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या, चलते हैं तकिया। तकिया में आपको क्या मिलता है, ये सरगुजा में है, ये एक दरगाह है आपके लिए।
क्लियर जी, ये भी प्रश्न पूछा हुआ है। आप ये बताएं छत्तीसगढ़ में और कौन-कौन से मुस्लिम तीर्थ स्थल है जहां से आपको पेपर में प्रश्न आता है। क्लियर जी, तो ये था छत्तीसगढ़ में आपके लिए पर्यटन स्थल। मैं कोशिश किया था कि जितने <coughs> पुरातात्विक स्थल हो, जितने धार्मिक स्थल हो, जितने ऐतिहासिक स्थल हो और जितने प्राकृतिक स्थल हो, सब चीज़ों को जितना मैं समेट सकता था इस 10 क्वेश्चन में कोशिश किया हूँ कि ऑप्शन ऐसे रहे कि मैं सबको आपको समझा पाऊँ। क्लियर जी, तो मैं लास्ट में जाते जाते एक ही चीज़ बोलूँगा कि पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।